Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital। आज हम बात करने जा रहे हैं, यदि आप Multiple Partners के साथ सेक्स में इन्वॉल्व हैं तो आपके दिमाग में हमेशा ये सवाल बना रहता होगा कि आप अपना बचाव कैसे रखें, ऐसी कौन-कौन सी बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए ताकि आप अपनी सुरक्षा रख सकें, यानी कि अपने स्वास्थ्य की बेहतरी की ओर काम कर सकें। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है, यदि आप किसी भी प्रकार की sexual activity में अगर आप इन्वॉल्व हैं, उसमें आप सिंगल पार्टनर हो सकता है या Multiple Partners हो सकते हैं, तो जब भी sexual activity होती है तो इंटरकोर्स के कारण इन्फेक्शन का खतरा बना रहता है। दूसरा सबसे बड़ा खतरा होता है pregnancy का। तो हमें इन दो बातों का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना होता है कि हमें अनवांटेड pregnancy ना हो और किसी प्रकार का हमें इन्फेक्शन ना हो। तो जब भी आप इंटरकोर्स करते हैं तो इन्फेक्शन से बचाव के लिए हमेशा कॉन्डोम का इस्तेमाल करना होता है। अब कॉन्डोम का इस्तेमाल कई बार अवेलेबल नहीं होता है या कई बार आपके, अ, पार्टनर्स इसके लिए राज़ी नहीं होते हैं। उस स्थिति में दोनों तरह के कॉन्डोम्स अवेलेबल होते हैं, मेल कॉन्डोम्स अवेलेबल हैं, फीमेल कॉन्डोम्स भी अवेलेबल हैं। तो यदि आपका मेल पार्टनर अगर कॉन्डोम यूज़ करने के लिए रेडी नहीं हो तो डेफिनेटली आप फीमेल कॉन्डोम भी यूज़ कर सकती हैं। और फीमेल कॉन्डोम मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं, आप ऑनलाइन भी मंगा सकती हैं। इसके साथ ही अगर आपको उनको यूज़ करना नहीं आता तो हमारा एक अलग से सेपरेट वीडियो है जिसको आप गो थ्रू कर सकती हैं कि फीमेल कॉन्डोम को कैसे यूज़ किया जाता है। जनरली उसे टेम्पून की तरह ही यूज़ किया जाता है कि वजाइना में आप उसे इंसर्ट करके अपना पूरा वजाइना और सर्विक्स यानी कि बच्चेदानी का जो मुंह होता है उसको पूरा कवर कर सकती हैं। दूसरा तरीका होता है कि आप ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का इस्तेमाल करें। अगर आप ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का रेगुलर इस्तेमाल करती हैं, यानी कि महीने के पहले दिन से आप शुरू कर कर 21वें दिन तक गोलियां बराबर खाती हैं, तो आपको अनवांटेड pregnancy से तो बचाव हो जाएगा, यानी कि आपको pregnancy नहीं होगी, बट गोलियां आपको इन्फेक्शन से नहीं बचाएंगी। और यदि आप Multiple Partners के साथ सेक्स में इन्वॉल्व हैं तो डेफिनेटली आपको इन्फेक्शन का खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और ऐसी स्थिति में कई बार एचआईवी जैसी खतरनाक बीमारियां भी हो सकती है। तो अपना बचाव रखने के लिए आपको बैरियर मेथड काम में लेना ही होगा। इसके लिए आपको अपने पार्टनर को या आपको दोनों में से किसी एक जने को तो एटलीस्ट बैरियर मेथड यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि यदि आप बैरियर मेथड यूज़ नहीं करते हैं, बैरियर मेथड का मतलब कॉन्डोम को यूज़ करना होता है। अगर आप कॉन्डोम यूज़ नहीं करते हैं तो इन्फेक्शन एक पार्टनर से दूसरे पार्टनर को ज़रूर होता है और इसमें क्रॉस इन्फेक्शन भी होता है, यानी कि अगर आपके Multiple Partners हैं तो एक पार्टनर को इन्फेक्शन है, फिर आपको इन्फेक्शन हुआ और आपसे फिर दूसरे पार्टनर को इन्फेक्शन हुआ और दूसरे पार्टनर के भी यदि अगर Multiple Partners हैं तो डेफिनेटली ये चेन बहुत ही, अ, बढ़ने वाली है, बहुत ज़्यादा, अ, क्रॉस इन्फेक्शन हो सकता है। तो आप बहुत ख़तरनाक बीमारियां भी आपको हो सकती है, जिसमें कि एचआईवी हो सकता है, एच, अ, हेपेटाइटिस हो सकता है, इसके अलावा सिफेलिस हो सकता है।
और जो वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम होती है वो भी हो सकती है। तो ऐसे बहुत सारी बीमारियां हैं जो आपको हो सकती है और इनके बचाव के लिए यदि आप अपना एचआईवी और बाकी सारे टेस्ट करवा के रखती हैं और यदि आपके पार्टनर रेडी हैं उनके टेस्ट भी अगर आप करवा सकती हैं तो डेफिनेटली उनके भी टेस्ट आपको करवाने चाहिए ताकि कोई इन्फेक्टेड पर्सन के साथ आप इन्वॉल्व ना हो। दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट है कि यदि आप बैरियर मेथड यानी कॉन्डोम का यूज़ करती हैं तो आपको क्रॉस इन्फेक्शन से बहुत ज़्यादा बचाव है, एचआईवी जैसी बीमारियों से भी बचाव होता है और प्रेगनेंसी से तो बचाव है ही। और यदि आप रेगुलरली Multiple Partners के साथ सेक्स में इन्वॉल्व हैं तो आपको प्रेगनेंसी से बचाव के लिए आपको एड ऑन में कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी लेनी चाहिए ताकि यदि आपका कॉन्डोम फट जाए या यूज़ ना कर पाएँ या अवेलेबल नहीं हो या ऐसी और कोई कंडीशन है जिसकी वजह से आप बैरियर मेथड यूज़ नहीं कर पा रही हैं तो एटलीस्ट आपको प्रेगनेंसी का प्रोटेक्शन तो मिले। क्योंकि यदि अनवांटेड प्रेगनेंसी होती है तो फिर आपको उसके अबॉर्शन के तरीके के बारे में भी सोचना पड़ेगा और उसके फिर अपने साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, अपने अननेसेसरी के और कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट होते हैं। क्योंकि यदि प्रेगनेंसी होती है तो एक्टॉपिक प्रेगनेंसी हो सकती है, जिसके लिए दूरबीन का बड़ा ऑपरेशन करना पड़ सकता है। इसके अलावा कई बार बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो सकती है, तो बहुत ज़्यादा और कॉम्प्लिकेशंस होंगे। तो इससे बेटर है कि एटलीस्ट आप कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स अगर खाती हैं तो प्रेगनेंसी से तो एक अच्छा बचाव है और जहाँ तक हो सके आप खुद कॉन्डोम का इस्तेमाल कर सकती हैं। फीमेल कॉन्डोम को आप दिन में आठ घंटे तक पहन सकती हैं, तो एक बार यूज़ करने के बाद उसे दोबारा यूज़ नहीं किया जा सकता डेफिनेटली, बट एक बार अगर आप उसे पहन लेती हैं तो आठ घंटे तक आराम से उसको यूज़ कर सकती हैं। इसके अलावा यदि आपको इन्फेक्शन है, वाइट डिस्चार्ज आ रहा है आपके वजाइना के अंदर या लोकल एरिया के अंदर खुजली हो रही है, सूजन है या और कोई तकलीफ़ है, तो आप डॉक्टर से जाके मिलिए, क्योंकि यदि Multiple Partners आपके होते हैं तो क्रॉस इन्फेक्शन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होने के कारण इन्फेक्शन का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और बीमारियां बढ़ने की संभावनाएं भी होती है। तो यदि आप डॉक्टर को दिखा के चेक करवा कर दवाई लेती हैं तो एटलीस्ट उनको बहुत ही अर्ली स्टेज पर रोका जा सकता है और उनका ट्रीटमेंट किया जाता है। तो Multiple Partners के साथ सेक्स करने की सलाह जनरली नहीं दी जाती है। आप अपना उसमें बहुत ज़्यादा बचाव रखिए, क्योंकि इन्फेक्शन, फिर इन्फेक्शन के आगे पीआईडी यानी कि pelvic inflammatory diseases and then उसके बाद में क्रोनिक पीआईडी में भी ये चेंज हो सकता है, यानी कि आपको परमानेंट इन्फेक्शन बन सकता है, क्योंकि बार बार इन्फेक्शन होता है, बार बार आप इलाज लेती हैं तो अंदर एक परमानेंट तरह की बीमारी डेवलप हो जाती है जिसको कि क्रोनिक पीआईडी कहा जाता है। और आपके पेड़ों में लगातार सूजन बनी रह सकती है, लगातार आपको दर्द रह सकता है और आपको आगे चलकर इनफर्टिलिटी की समस्या भी हो सकती है, क्योंकि जब पीआईडी होता है तो नलियों में सूजन आने के कारण नलियाँ चिपक जाती हैं, ब्लॉक हो जाती हैं और साल्पिंजाइटिस होकर आपको इनफर्टिलिटी हो सकती है, यानी कि आपको आगे चलकर माँ बनने में समस्या आ सकती है। तो इस तरीके से अगर आप ओवरऑल सब कुछ समझेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि जितने ज़्यादा पार्टनर्स के साथ इन्वॉल्व आप होती हैं उतना ही ज़्यादा आपको रिस्क बढ़ता जाता है, आपकी हेल्थ को लेकर भी, बीमारियों को लेकर भी और आगे चलकर आपकी pregnancy होने को लेकर भी। अपने मेल पार्टनर के साथ डिस्कशन रखिए। इसके अलावा उनके भी H I V, H B S और वी डी आर एल जो टेस्ट होते हैं, यानी कि सिफिलिस के जो कॉन जो कॉमन बीमारियां हैं, जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस हैं, उनका एक चेकलिस्ट होता है, वो आप डॉक्टर के पास जाकर उनका नॉर्मल रूटीन चेकअप करवा सकती हैं, ताकि आप भी सेफ रहें, आपके पार्टनर भी सेफ रहें, किसी को किसी से किसी प्रकार का कोई क्रॉस इन्फेक्शन ना फैले। मैं समझती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए लाभदायक रही होगी। यदि फिर भी और कोई सवाल है तो आप अपने कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।